तो दोस्तों कुछ दिनों से जो है whatsapp पे एक मैसेज काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, जिसमें ये बताया गया है कि whatsapp में एक नया फीचर आया है जो है थ्री टिक वाला। दोस्तों हमने जो है whatsapp पे सिंगल टिक वाला फीचर देखा, डबल टिक वाला फीचर देखा और अब जो है ट्रिपल टिक वाला जो फीचर है वो आ गया है, ऐसा उस मैसेज में लिखा है। और तीसरे टिक का मतलब ये है कि गवर्नमेंट जो है आपको फॉलो कर रहा है, आपके मैसेज को पढ़ रहा है, ऐसा लिखा गया है उस मैसेज में। तो दोस्तों क्या है उस मैसेज की हकीकत और वो पूरा मैसेज क्या है वो जानने के लिए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वो मैसेज जो है आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। उस मैसेज में लिखा है in important information about WhatsApp new rules to group member. यहाँ पे लिखा है कि सिंगल टिक यानी कि जो है मैसेज सेंड, और दूसरा लिखा है कि डबल टिक यानी कि मैसेज रीच। ये दोनों तो हमें मालूम ही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लू टिक यानी कि मैसेज रीड। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीसरा लिखा है ब्लू टिक यानी कि मैसेज रीड। तो दोस्तों ये तीनों जो है हमें पता है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं तीसरा लिखा है कि three blue tick the government took note of the message, यानी कि गवर्नमेंट ने जो है आपका मैसेज पढ़ लिया है अगर तीन टिक जो है आपके मैसेज पे आ गए हैं तो। और यहाँ पे पांचवा लिखा है two blue tick and one red tick, इसका मतलब है the government can take action against you. इसका मतलब है कि आपके मैसेज पे जो है दो ब्लू टिक और एक रेड टिक आएगा तो गवर्नमेंट आपके खिलाफ जो है एक्शन ले सकता है। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं छठा लिखा है one blue tick and two red tick is equal to the government is checking your information. यहाँ पर आप देख सकते हैं one blue tick and two red tick, इसका मतलब है गवर्नमेंट जो है आपका इंफॉर्मेशन यानी कि आपकी तलाश में जो है वहाँ पर आपकी इंफॉर्मेशन निकाल रहा है। और यहाँ पे आपका सातवां यहाँ पर देख सकते हैं 3 Red Ticks. तो अगर आपके मैसेज पे जो है तीन रेड टिक आ जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं government has started process against you and you will get a court court summon soon. इसका मतलब है कि गवर्नमेंट जो है आपको ढूंढ रहा है और आपको जल्द से जल्द जो है जेल हो सकती है। तो ये है पूरा मैसेज। और यहाँ पर आप देख सकते हैं be a responsible citizen and share with your friend. तो दोस्तों ये मैसेज जो है मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वायरल हो चुका है और काफ़ी लोग जो है डर चुके हैं और काफ़ी लोग जो है इसके बारे में जानना चाहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो मैसेज है वो पूरा का पूरा जो है फेक है दोस्तों, क्योंकि आपको मालूम ही है कि अभी जो है whatsapp की प्राइवेसी को लेके दंगे चल रहे हैं। तो आपको ये जानना होगा कि वो दंगे क्यों चल रहे हैं। तो आप जो है उस दंगे को समझ जाएंगे तो आपको ये मालूम पड़ जाएगा कि ये जो मैसेज है वो फेक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा इस मैसेज के स्टार्टिंग में भी लिखा है कि the communication rule for WhatsApp and WhatsApp calls. तो यहाँ पर बहुत सारे दिए गए हैं, all call will be record, all call recording will be save, your device will connect the ministry system. यहाँ पे बहुत सारे जो है आपको डराने के लिए यहाँ पर काफ़ी सारे पॉइंट्स दिए गए हैं, ग्यारह पॉइंट्स है। तो दोस्तों ये सच है कि झूठ है, काफ़ी लोग ये जानना चाहते हैं, तो मैं आज जो है आपको बता दूं कि ये जो मैसेज है वो पूरा फेक है। तो दोस्तों ये मैसेज पूरा फेक क्यों है? क्योंकि जो है व्हाट्सएप पे जो दंगे चल रहे हैं प्राइवेसी के, वो इसलिए है कि इंडियन गवर्नमेंट व्हाट्सएप को ये बोल रहा है कि ऐसे जो viral message होते हैं उसका ओरिजिन हमें पता लगाना है, यानी कि वो कहाँ से सेंड हुआ है वो हमें पता लगाना है। तो दोस्तों व्हाट्सएप जो है वो इंडियन गवर्नमेंट को मना कर रहा है कि हम ये नहीं कर सकते क्योंकि ये जो है प्राइवेसी के खिलाफ है, ये जो है यूज़र की प्राइवेसी को के खिलाफ है, ये बोल रहा है व्हाट्सएप। इसलिए जो है इंडियन गवर्नमेंट जो है काफ़ी बार जो है व्हाट्सएप को लेटर भेज चुका है इसके तहत। तो फ्रेंड्स व्हाट्सएप जो है अगर ये इन्फॉर्मेशन दे देता है गवर्नमेंट को कि ये इसका सेंडर कौन है, ये मैसेज किसने भेजा है, तो इसका जो है काफ़ी सारा चेन तोड़ना पड़ेगा, एंड टू एंड इंक्रिप्शन जो है पूरा तोड़ना पड़ेगा और ये जो है व्हाट्सएप की प्राइवेसी के खिलाफ है। तो इस वजह से जो है दंगे चल रहे हैं। तो दोस्तों ये मैसेज जो है फेक हुआ क्योंकि जो है आ, आ, आप इसमें देखा बहुत सारे पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं कि गवर्नमेंट आप तक पहुँच सकता है, ये है वो है, तो ये पूरा फेक है क्योंकि व्हाट्सएप ये नहीं चाहता है कि यूज़र की प्राइवेसी को कोई ख़तरा आए। तो इसी वजह से ये जो है इंडियन गवर्नमेंट को बोल रहा है कि भाई हम ये नहीं एक्सेप्ट कर सकते आपका जो आप हमें जो बोल रहे हैं वो। तो इंडियन गवर्नमेंट ने ये भी बताया है व्हाट्सएप को कि ऐसे कई सारे पोर्नो पोर्नोग्राफी वाले मैसेज है, ऐसे जो पर्सनल मैसेज है जो दंगे करवा सकते हैं, ऐसे जो मैसेजेस है वो उसका हमें पता लगाना है। तो व्हाट्सएप जो है उसे भी जो है यहाँ पर इनकार कर रहा है। तो इसी वजह से जो है यहाँ पर ये जो सारे प्राइवेसी के जो दंगे चल रहे हैं, तो ये मैसेज तो पूरा फेक हुआ क्योंकि यहाँ पे पूरा लिखा है कि गवर्नमेंट आप तक पहुँच सकती है, आपका जो मैसेज है पूरा रीड कर रही है। क्योंकि आ, लोग जो है ये नहीं चाहते हैं कि अब हमारा जो डेटा है वो किसी के पास जाए, गवर्नमेंट के पास जाए, क्योंकि डेटा जो है काफ़ी प्राइवेट होता है, कुछ कुछ जो है डेटा प्राइवेट रहता है, वो पीडीएफ जो फाइल्स है, अपना जो बैंक स्टेटमेंट है, काफ़ी काफ़ी जो डेटा है वो पब्लिक नहीं चाहती है कि गवर्नमेंट के पास जाए या व्हाट्सएप के पास जाए। तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि ये पूरा मैसेज जो है फेक है, तो आप जो है बिल्कुल भी डरिए मत क्योंकि व्हाट्सएप जो है अपने यूज़र्स की प्राइवेसी का काफ़ी ख्याल रख रहा है और एंड टू एंड इंक्रिप्शन जो है यहाँ पर नहीं तोड़ेगा। तो ये जो है पॉलिसी के खिलाफ पूरा मैसेज है। तो दोस्तों आपको डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स ये मैसेज आप तक भी पहुंचा और आप भी डरे हुए थे और ये वीडियो देखने के बाद आपको जो है थोड़ी सी राहत मिली हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा ताकि हम ऐसा ही कुछ नया सिखाएं तो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ।